मैं हूं amish devgan. आज वर्तमान की भी बात होगी और इतिहास का पन्ना भी खुलेगा, लेकिन सबसे पहले मैं आपको फ्लैशबैक में लेकर जाता हूं। तेरह साल पुराने एक कहानी, जब cbi ने एक राज्य के गृह मंत्री को अपने जाल में फांसा, आरोप लगाया फर्जी एनकाउंटर करवाने का, लेकिन निशाने पर था एक प्रदेश का मुख्यमंत्री। यह किसी थ्रिलर उपन्यास की कहानी नहीं है, बल्कि यह मामला जुड़ा है मौजूदा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और देश के गृह मंत्री अमित शाह से। ये दोनों 2005 में गुजरात के सीएम और गृह मंत्री हुआ करते थे, लेकिन अब इस कहानी में एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आ गया है, क्योंकि News18 के मंच पर गृह मंत्री अमित शाह ने पहली बार, यकीन मानिए पहली बार कहा है कि sohrabuddin एनकाउंटर case में cbi ने उन्हें बचाने की एवज में नरेंद्र मोदी को फंसाने का ऑफर दिया था। कहा मोदी का नाम ले लो तो तुम्हें छोड़ देंगे। इस मुद्दे पर आज बहुत बड़ी बहस हम करने जा रहे हैं, लेकिन सवाल वर्तमान का भी है, क्योंकि पहले राहुल गांधी ने लंदन में भारत के खिलाफ दूसरे देशों का साथ मांगा और इसके बाद जर्मनी के विदेश मंत्रालय ने राहुल के समर्थन में बयान जारी कर दिया। इस पर एक बड़ा सियासी घमासान छिड़ गया है। इसी बीच नई संसद पर पुरानी जंग भी और तेज हो गई है। संसद नहीं है लेकिन जंग पुरानी है। तो आज इन तमाम मुद्दों पर होगी जनता जनार्दन के बीच सबसे बड़ी चर्चा, क्योंकि मोदी तब भी निशाने पर थे, मोदी आज भी निशाने पर है। स्वागत है आपका देश की सबसे बड़ी चर्चा में।
You know, pressure from the CBI, pressure from the ED, pressure from cases.
मैं आपको बताता हूं दुरुपयोग कैसे होता है।
News18 के राइजिंग इंडिया में देश के गृह मंत्री ने जो कहा वो देश की सियासत को हिला देने वाला बयान है। सबसे पहले आप भी सुनिए अमित शाह ने तेरह साल पुराना क्या खुलासा किया।
90% सवालों में यही था कि काहे को परेशान हो रहे हो, मोदी का नाम दे दो आपको छोड़ देंगे।
अमित शाह को साल 2010 में sohrabuddin एनकाउंटर case में cbi ने गिरफ्तार किया था। अमित शाह का दावा है कि cbi ने उन पर गुजरात के तत्कालीन सीएम नरेंद्र मोदी को फंसाने का ऑफर दिया।
तो ऑपोजिशन का कहना यह है कि क्या ईडी और cbi के दफ्तर भारतीय जनता पार्टी के स्टेट्स में बंद हो चुके हैं?
मैं आपको बताता हूं दुरुपयोग कैसे होता है, मैं उसका भुक्तभोगी हूं।
हमारे खिलाफ कोई भ्रष्टाचार का केस कांग्रेस ने नहीं किया था। एक एनकाउंटर हुआ था, उसमें मैं राज्य का गृहमंत्री था, मुझ पर केस कर दिया और CBI ने मेरी अरेस्ट की। 90 परसेंट सवालों में यही था कि काहे को परेशान हो रहे हो, मोदी का नाम दे दो, आपको छोड़ देंगे।
Home Minister always misguides and uh, he always speaks lie.
किस बात का दबाव है उन पर? कोई तो होगा। आठ साल से उन्हें ये बात याद नहीं आई, अब एकदम याद आ गई। तो ये तो बता दें कि आठ साल तक वो चुप क्यों थे, क्यों नहीं बताया आठ साल तक?
इस बीच राहुल गांधी की संसद सदस्यता जाने के मुद्दे पर जर्मनी के बयान ने एक बार फिर कांग्रेस और बीजेपी को आमने सामने लाकर खड़ा कर दिया। दरअसल जर्मनी ने कहा है कि हमने भारत में राहुल गांधी के खिलाफ फैसले का संज्ञान लिया है। राहुल फैसले को चुनौती दे सकते हैं, तब साफ होगा कि क्या ये फैसला टिक पाएगा, क्या निलंबन का कोई आधार है। जर्मनी के इस बयान पर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह ने आभार जताते हुए कहा, राहुल गांधी को परेशान करके भारत में लोकतंत्र से समझौता किया जा रहा है, इसका संज्ञान लेने के लिए जर्मनी का शुक्रिया। इस बयान के बाद बीजेपी कांग्रेस पर एक बार फिर विदेशी ताकतों को भारत के लोकतंत्र में घुसपैठ कराने का आरोप लगा रही है।
लोकतांत्रिक, राजनीतिक और कानूनी लड़ाई जब देश में नहीं लड़ पाए तो विदेशी जमीन पर जाकर विदेशी एजेंसियों की और विदेशी सरकारों की मदद मांगने में राहुल गांधी जी और कांग्रेस पीछे नहीं रही।
अमित शाह के आरोपों को सही माने तो विपक्ष जब सत्ता में था तब मोदी के खिलाफ सारे पैतरे आजमा रहा था। क्या मोदी विरोधी एजेंडे के तहत ही आज भी लोकतंत्र को खतरे में बताकर देश और दुनिया में मोदी की छवि खराब करने की निरंतर कोशिश हो रही है?
तो स्वागत है आपका देश की सबसे बड़ी चर्चा में, सबसे बड़ी बहस में। लेकिन एक फैक्ट मैं आपको बता देता हूं, इसी देश में कुछ सांसदों ने नरेंद्र मोदी को अमेरिका का वीजा ना मिले, यानी यूएसए का वीजा ना मिले, इसके लिए चिट्ठी और पत्र लिख दिए थे, जबकि उनको कोई वीजा तब नहीं चाहिए था। तो यह हाल था, तब भी था और आज भी यही है। मेरे साथ कई मेहमान हैं चर्चा करने के लिए। मेरे साथ बीजेपी के सांसद और प्रवक्ता sudhanshu trivedi है, जोरदार तालियों से उनका अभिनंदन है। मेरे साथ अभय दुबे है, कांग्रेस पार्टी के नेता प्रवक्ता, जोरदार तालियों से उनका अभिनंदन है। राजकुमार भाटी है, प्रवक्ता समाजवादी पार्टी के, उनका अभिनंदन है। और डॉक्टर अजय आलोक हमारे साथ जुड़ेंगे। तो आप तमाम लोगों का अभिनंदन है और जनता जनार्दन, जोरदार तालियों से आपका अभिनंदन है। ऐसा क्या हो गया sudhanshu trivedi जो सलमान खुर्शीद पूछ रहे हैं कि आठ साल बाद बोलना पड़ा? कांग्रेस काले कपड़े पहन के उतर आई तब आपको याद आया?
क्या हुआ नहीं, क्या क्या नहीं हुआ। जो अमित शाह जी ने कहा है उसके लिए उनको आठ साल पहले कहने की जरूरत नहीं थी। जब बॉम्बे हाई कोर्ट ने उनका यह फर्जी केस रिजेक्ट किया है तो उसमें अपने निर्णय में लिखा है कि यह राजनीति से प्रेरित था, इसमें कोई आधार नहीं था। तो जो बात अमित शाह जी ने कही है वो तथ्य और न्यायिक व्यवस्था के निर्णय के आधार के ऊपर कही है। मगर जांच के लिए क्या होता था, जो उन्होंने बात कही, चलिए वो कहेंगे कि साहब अमित जी से क्या पूछा जाता था, cbi में क्या पूछा जाता था, ये तो उनको पता होगा। पर एक फैक्ट तो मैं पूरे देश को बताना चाहता हूं। इशरत जहां केस भारत के इतिहास के इन्वेस्टिगेटिव हिस्ट्री का एक बड़ा विचित्र केस है।
जी।
पहले भारत की आईबी और cbi दोनों कहती है कि वो आतंकवादी हैं, फिर अचानक पता चलता है कि वो तो मोदी जी की हत्या करने जा रही थी, तो एकदम से प्रेम उमड़ आता है और cbi अपना हलफनामा बदल देती है और वो कहती है आतंकवादी नहीं है। दुनिया के इन्वेस्टिगेटिव हिस्ट्री में कभी ऐसा यू टर्न नहीं हुआ होगा। और इतना ही नहीं, मजे की बात जानते क्या है, cbi अब कहती है कि हमने इसको अब आतंकवादी नहीं मानते, और आईबी यानी यूपीए सरकार की आईबी तब भी कह रही है आतंकवादी है। यानी एक ही समय में एक सरकार की दो एजेंसियां एक व्यक्ति को आतंकवादी माने और दूसरे को कहे आतंकवादी नहीं है। और जब हमारी सरकार आई और यह पूछा गया कि वो फाइल कहां है, तो फाइल गायब थी। इसलिए मैं कह सकता हूं कि झूठ के इतने पुलिंदे बना के रखे गए, और यह कांग्रेस की फितरत है।
जी।
जितने हिंद, तथाकथित हिंदू आतंकवाद के केस थे, चार्जशीट नहीं फाइल कर पाए, चार्जशीट नहीं फाइल कर पाए किसी मामले में कोर्ट में।
जी ठीक है, मैं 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 अगले सवाल पर जाता हूं। अभय दुबे मेरे साथ हैं और अभय डॉक्टर अजय आलोक भी हैं और राजकुमार भाटी भी हैं। इन तीनों में एक कॉमन बात है, तीनों लाल रंग में है। तो मुझे याद आता है लाली मेरे लाल की जिद देखूं तित लाल, लाली देखन मैं गया मैं भी हो गया लाल। तो मैं शुरुआत करता हूं अभी अभय दुबे जी से। अभय दुबे जी, तो आज आपने लाल वस्त्र डाले धारण कर रखे हैं, कुछ दिन पहले काले वस्त्र धारण कर रखे थे, तो ये काले से लाल पर आने का जो सफर है, इसके पीछे जर्मनी है क्या?
भारतीय जनता पार्टी का चेहरा तमतमाया हुआ और लाल क्यों हुआ है?
जी।
तेरह साल बाद क्यों अमित शाह साहब को यह बात याद आई? उसके पीछे विशेष कारण है, क्योंकि भाजपाई सत्ता अपने धन्ना सेठ दोस्त अडानी को बचाना चाहती, जिस जो विदेश से हमले की बात ये कर रहे हैं, जर्मनी से, जर्मनी से नहीं, जो टैक्स हेवन कंट्रीज है वहां से हमारे देश पर हमला हुआ है अड़तीस अड़तीस शेल कंपनियों के द्वारा। इलारा नाम की कंपनी जो अडानी जी की साझेदार है, जो डुबियस कंपनी है, जिस पर आरोप है स्टॉक मैनिपुलेशन का, वो स्ट्रेटेजिक एरिया में राहुल गांधी जी ने पूछा कि डिफेंस के क्षेत्र में काम कर रहे हैं आप, आप मिसाइल और रडार अपग्रेडेशन के क्षेत्र में काम कर रहे हैं, प्रधानमंत्री जी जांच कब कराएंगे आप? हिंदुस्तान की भूमि पर इन टैक्स हेवन कंट्री से हमला हुआ है amish devgan जी, इसलिए भारतीय जनता पार्टी तिल मिलाई और अपने दोस्त को बचाने के लिए यह छल छंद कर रही है।
जी जी। एक एक सवाल, एक सवाल आपने एक मिनट अपनी बात रखा। एक सवाल मेरा ये, क्योंकि अभी आप ये अदानी को ले आए, लेकिन मुद्दा ये है कि तब भी आप मोदी को फंसा रहे थे, अब भी मोदी को फंसाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उल्टा जनता आपको हर चुनाव में फंसा देती है। ये तो जनता ही आप लोगों को फंसा देती है।
ये देखिए देखिए देश देश को जो फंसाया जा रहा है उससे निकालने के लिए राहुल गांधी जी अग्रणी भूमिका ले रहे हैं, अग्रणी भूमिका।
तो जर्मनी निकालेगा देश को जो फंसाया जा रहा है। कल तक आप कह रहे थे हमें विदेशी ताकत की मदद नहीं चाहिए, आज आप विदेशी ताकत का शुक्रिया अदा कर रहे हैं।
तो
दिग्विजय सिंह ने शुक्रिया अदा क्यों करा?
तो
क्या मतलब है जर्मनी का हमारे लोकतंत्र में बोलने का?
तो बुलाए ना प्रधानमंत्री जी जर्मनी के।
आपको कोर्ट में जाना चाहिए, आपको जर्मनी पे विश्वास है? आपको जर्मनी, सवाल का जवाब दे, आपको कोर्ट पे विश्वास है या जर्मनी पे विश्वास है?
गंभीर बात यह है कि चांग चुंग लिंग एक चीनी नागरिक है जो भारत की एजेंसियों की रडार पर है। ये क्या छुपाना चाह रहे हैं? ये छुपाना चाह रहे हैं कि उसने भी उसने भी अडानी के साथ, उसने अडानी के साथ मिलकर स्टॉक मैनिपुलेशन का आरोप उस पर है, उस पर पर्दा डालना चाहते हैं, उस पर पर्दा डालना चाहते हैं।
तो चांग चुंग लिंग क्या भारत का लोकतंत्र तय करेगा? ठीक है, ये चांग चुंग लिंग भैया कौन है मुझे तो पता नहीं, आप बता दीजिए। ये चांग चुंग लिंग के बारे में बता दीजिए भैया, कोई है जानकारी तो बताइए।
अब मुझे नहीं पता चांग चुंग ली कौन है जिनका चाइना के साथ करार होगा, शायद वो बेहतर बता सकते हैं, उनके पास जानकारी ज्यादा बेहतर होगी। परंतु अभी इन्होंने एक शब्द बोला था, जानते क्या है, कांग्रेस के सामने एक फितरत है कि विदेश के साथ ही बड़ा उनका बेहतर तारतम्य रहता है।
लेकिन काले से लाल पर आ गए हैं ये अब।
नहीं नहीं, वैसे तो एक बताएं, जब इन्होंने काला कपड़ा धारण किया था तो और कुछ नहीं किया था, ये अंदर और बाहर दोनों से एक कलर में हो गए थे। जो इनके अंतर्मन में था वही बाहर आ गया था। और आज पहले जाके राहुल गांधी ने इंग्लैंड में विदेश में जाके गुहार लगाई और फिर वहां से भारत पे वार हुआ और फिर उस वार के ऊपर दिग्विजय सिंह ने जो सत्कार किया जर्मनी का, तो अभी अभय दुबे जी के मुंह से एक शब्द निकला था ना, छल छंदों से, तो मुझे याद आ गया कि हम ये कहना चाहते हैं, हम नहीं कभी भी हारे हैं दुश्मन के छल छंदों से, हम तो सदा ही हारे हैं अपने घर के जयचंदों से।
ठीक है, जवाब एक, एक, एक सवाल, मतलब आप मोदी को फंसाने के लिए, नरेंद्र मोदी को फंसाने के लिए जो अमित शाह ने बड़ा गंभीर आरोप लगाया, उन्होंने बोला कि फंसाने के लिए मुझे कहा गया कि तुम बच जाओ और मोदी का नाम ले दो।
तुम और नहीं छल छंद करो, इस नाटक में क्या रखा है, ये खेल तमाशा बंद करो। सचमुच में तुम खलनायक हो, नायक का सिर्फ मुखौटा है, अभिनय में महाछलावा है, अभियान बहुत ही छोटा है। मैं पूछना चाहता हूं, क्या यह बात सही नहीं है कि 2016 से इंडोनेशिया से ओवर इनवॉइसिंग करके अडानी की कंपनी ने कोयला मंगवाया और देश के उपभोक्ताओं को उसका खामियाजा भुगतना पड़ा? इसकी जांच भी नहीं कराना चाहते। 2016 में मोदी जी की डीआरआई ने केस पंजीबद्ध किया, आज 23 हो गया, उस पर कोई एक्शन नहीं लेना चाहते।
जी।
राहुल गांधी जी ने प्रश्न खड़ा किया कि छह छह एयरपोर्ट एक आदमी को दिए मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर के विरोध के बावजूद, नीति आयोग के विरोध के बावजूद, लेकिन सारे कानूनों को ताक पर उस पर दिए।
जी,
आप जेपीसी की मांग हम, हम
लेकिन लेकिन आप सवालों का जवाब दीजिए। वो कह रहे हैं अभियान छोटा है लेकिन सिक्का किसका खोटा है।
भाई सिक्का किसी का भी खोटा हो, देश संविधान से चलता है और देश ये चाहता है कि एक विपक्ष के नाते अगर इनके पास इतनी जानकारियां हैं, इंडोनेशिया से कोयला आया, ओवर इनवॉइसिंग हुई, फलाना हुआ, ढिमकाना हुआ, देश का इतना दिन से नुकसान हो गया 2016 से 23 तक, कितने साल होते हैं?
एक
सात साल। सात साल से भजिया तल रहे थे।
पकोड़े
कोर्ट में चले जाते, कोर्ट में चले जाते, सबूत दे देते, कोर्ट में जाते सबूत देते।
अरे एजेंसियां आपके पास है भाई, मुकदमा दर्ज किया हुआ है आपने।
सवाल यह है कि एजेंसी पे भरोसा नहीं,
तो फिर तो जाते कोर्ट के
अरे
एजेंसी पे भरोसा नहीं,
अंदर।
डीआरआई ने
कोर्ट पे भरोसा नहीं।
अब राहुल जी, राहुल जी के मामले में भी तो कोर्ट में गए, कोर्ट से तो सदस्यता गई, आप कोर्ट में जाते अदानी के खिलाफ निपटा देते उसको, क्यों नहीं गए आप?
अमित जी, अमित जी देखिए
उल्टा आप उल्टा आप राजस्थान में और छत्तीसगढ़ में काम दे रहे हैं, बताइए क्यों दिया?
सर, कोर्ट ने क्या,
सरकार आपकी है, वैसे अदानी अदानी कर रहे हैं, वहां भी अदानी अदानी कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि दोहरे मापदंड है, लेकिन आज के विषय पे आना चाहिए जो कि महत्वपूर्ण है। राजकुमार भाटी, मोदी तब भी निशाने पर थे क्योंकि इस देश में नरेंद्र मोदी जब गुजरात के सीएम थे तो इसी देश की संसद के लोकसभा सांसदों ने, इसी देश के सांसदों ने चिट्ठी लिखी कि मोदी को वीजा नहीं देना चाहिए। और आज जर्मनी का शुक्रिया अदा कर रहा है कांग्रेस पार्टी के एक वरिष्ठ नेता। दूसरी पॉइंट, नई संसद बन रही है, वो तो कांग्रेस के भी लिए भी बनी है, सपा के लिए भी बनी है, उसको भी मोदी की संसद कहा जा रहा है।
नहीं, एक तो अमित शाह जी ने एक बात कही है, उसे हमें गंभीरता से लेना चाहिए कि एजेंसियों पर सरकार का दबाव होता है, जो हम कहते आ रहे हैं लगातार। अब सरकारें बदलती रहती हैं लेकिन एजेंसी तो वही रहती है। उस समय कांग्रेस दबाव में उसका दुरुपयोग कर रही थी, हमारे खिलाफ भी दुरुपयोग हुआ था cbi का, बार बार हमने तो आरोप लगाए हैं। आज भारतीय जनता पार्टी वही काम कर रही है। ऐसा तो है नहीं कि अब बहुत अच्छी व्यवस्था हो गई है, अब कोई दुरुपयोग नहीं हो रहा।
देखिए 2019 में आय से अधिक संपत्ति का केस बीजेपी के शासन में ही बंद हुआ, मुलायम सिंह यादव को परिवार पर।
दूसरी बात, आय से आय से अधिक संपत्ति के केस में तीन बार जांच कराई गई है। मुलायम सिंह जैसे गरीब परिवार से आने वाले, किसान परिवार से आने वाले व्यक्ति के खिलाफ, जिसके पास बहुत ज्यादा कोई संपत्ति नहीं है, तीन बार जांच कराई गई। तीन बार cbi ने क्लोजर रिपोर्ट दाखिल की, जब cbi को कोई सबूत नहीं मिले, कोई अनियमितता नहीं मिली।
तो फिर तो द, तो 2019 में दबाव में थी एजेंसी क्या?
लेकिन दूसरी बात मैं बहुत गंभीरता से अमीश जी कहना चाहता हूं, जिस समय 2005 की आप बात कर रहे हैं, उस समय भारतीय जनता पार्टी के नेता माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी, लाल कृष्ण आडवाणी जी, मुरली मनोहर जोशी जी होते थे।
जी जी।
अब हम नरेंद्र मोदी को इतने बड़े नेता नहीं थे कि उन्हें बीजेपी को रोकने के लिए उन्हें फंसाने की जरूरत पड़ती। वो केवल एक राज्य के मुख्यमंत्री थे। और जिसमें अमित शाह जी की गिरफ्तारी हुई है जिस केस में, उसमें स्टिंग ऑपरेशन एक मीडिया हाउस ने किया था, आपको भी पता होगा, और उसमें बीजेपी की अंदरूनी लड़ाई थी। वो वो हरेन पांड्या के मर्डर से जुड़ता है केस। हरेन पांड्या के मर्डर में sohrabuddin का नाम आया था, sohrabuddin के मर्डर में फिर दूसरे लोगों का नाम आया, फिर जो इशरत जहां थी उसका नाम आया। ये सारी कड़ी जुड़ती हैं।
शराबुद्दीन के हाथ से कितनी AK फोर्टी सेवन निकली थी, आपको आपको ध्यान है?
इसको आज
हरेन पंड्या कौन ये तो बताओ, हरेन पंड्या कौन?
शराबुद्दीन के पास कितनी बंदूकें निकली थी?
आज पंद्रह साल बाद उसको राजनीतिक रूप देना, ये।